जय हिंद दोस्तों, आपका अपना YouTube channel talk with Mandeep में एक बार फिर से स्वागत है। मेरा नाम मनदीप कुमार सिंह है और एक बार फिर से आप लोगों के लिए बहुत बड़ी कंपनी जिसे आप एनटीपीसी कहते हैं, उनके तरफ से latest recruitment official notification release कर दिया गया है। दोस्तों आज मैं वीडियो लेट से बना रहा हूं क्योंकि आ, कुछ प्रॉब्लम हो गई थी, लेकिन हम आपको एनटीपीसी का एक एक स्टेप बताएंगे किस तरह आप अप्लाई कर सकते हैं और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको अप्लाई लिंक और notification लिंक सारा कुछ अवेलेबल रहेगा। बस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, एक एक स्टेप बताया जाएगा क्या क्या स्टेप में किस किस तरह का प्रोसेस होता है और किस तरह आप अप्लाई कर सकते हैं। बस वीडियो में लास्ट तक बने रहें और हो सके तो एक लाइक और एक सब्सक्राइब जरूर कर दें, क्योंकि इससे हमें सपोर्ट मिलती है और उत्साहित होते हैं। चलिए तो स्टार्ट करते हैं। जो एनटीपीसी का रिक्रूटमेंट notification आया है, पहले उसे हम बेसिक डिटेल को समझते हैं। तो किस किस ब्रांच में अप्लाई कर सकते हैं, तो जनरली देखिए जो मैकेनिकल वाले स्टूडेंट हैं, ठीक है, इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स और इंस्ट्रूमेंटेशन इंजीनियरिंग वाले स्टूडेंट इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इसमें दोस्तों थोड़ा सा ख़राब बात क्या है, इसमें एक्सपीरियंस मांग ले रहा है, एक साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, बस यही थोड़ा सा ख़राब है, मुझे भी ख़राब लगा, लेकिन क्या करेंगे, इसी तरह का वैकेंसी आया हुआ है। तो आप जिनके पास एक्सपीरियंस है, मिनिमम एक साल का एक्सपीरियंस है, वो लोग अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, थोड़ा डिटेल में समझते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे Assistant Engineer ईओ ग्रेड जो 200 पोस्ट के लिए आया हुआ है। दोस्तों ध्यान दीजिए, 200 पोस्ट Assistant Engineer के लिए मिनिमम आपका क्वालिफिकेशन 60% मार्क्स होना चाहिए और इसमें आपको 300 रुपया फी रखा गया है दोस्तों, ठीक है। जब फॉर्म को फिल कीजिएगा तो 300 रुपया आपको पे करना होगा। जो जनरल कैटेगरी के लोग हैं और जो ओबीसी कैटेगरी के लोग हैं उन्हें 300 रुपया सिर्फ रजिस्ट्रेशन चार्ज लग रहा है। बाकी जो अदर हो गए एसटी एससी वो लोग को कोई भी चार्ज नहीं लगेगा, ठीक है। बस ध्यान दीजिएगा, फॉर्म भरने से पहले एक्सपीरियंस मैंडेटरी है, ठीक है। चलिए जैसा कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, एक्सपीरियंस मैंडेटरी लिखा हुआ है, ठीक है। एक साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए किसमें, ऑपरेशन में, मेंटेनेंस में, construction engineering, thermal gas power plant में, इसमें आपका पास वो एक साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। और ध्यान रहे इसमें एक्सक्लूड किया गया है, अगर आप ट्रेनिंग पीरियड किए हैं तो उसमें आपको एक्सक्लूड किया गया है, ठीक है। और दोस्तों अपर एज लिमिट रखा गया है 30 साल, ये ध्यान दीजिएगा, अगर अपर एज लिमिट 30 साल से ज़्यादा है तो भी आप अप्लाई नहीं कर सकते हैं। पे स्केल रखा गया है 30,000 से लेके 1,20,000 तक आपको पे स्केल मिलेगा ईओ ग्रेड लेवल पे। और जो बेसिक पे आपका रहेगा 30,000 बेसिक पे रहेगा। दूसरा है, ये टोटल असिस्टेंट के लिए आया हुआ था दोस्तों 200 वैकेंसी, ठीक है, 200 पोस्ट के लिए। और असिस्टेंट जो केमिस्ट के लिए है उनके लिए 30 पोस्ट पर वैकेंसी निकला हुआ है। अगर आपका क्वालिफिकेशन एमएससी अगर आप किए हैं केमिस्ट्री लेके तो आप अप्लाई कर सकते हैं। कम से कम 60% मार्क्स होना चाहिए, साथ में एक्सपीरियंस होना चाहिए रिलेटिव ट्रेड से। जैसे देख लीजिए बल्क एनालिसिस हो गया, नॉलेज ऑफ एनालिटिकल इंस्ट्रूमेंट हो गया, इस टाइप से आप ये रीड कर लीजिएगा जो एमएससी वाले स्टूडेंट हैं, ठीक है। आ, इसमें भी अपर एज लिमिट तीस साल रखा गया है और सैलरी सेम है तीस हज़ार से लेके एक लाख बीस हज़ार तक। अब बेसिक पे आपको तीस हज़ार मिलेगा, ठीक है। अब बात करते हैं कौन कौन सा बात डिटेल में किस किस वैकेंसी कितने कितने पोस्ट पे, जैसे इलेक्ट्रिकल के लिए टोटल वैकेंसी है नब्बे, मैकेनिकल के लिए सत्तर, इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए चार और Assistant Chemist के लिए तीस। टोटल हो गए दो सौ तीस पोस्ट के लिए वैकेंसी एनटीपीसी ने रिलीज़ किया गया है। और अगर आपके पास identify and type of disability for P W B W जो कोटा लेना चाहते हैं वो इसमें आप चेक कर सकते हैं, ठीक है। हेल्थ दोस्तों जब सिलेक्शन हो जाएगा दोस्तों एक ध्यान रखिएगा तो आपका हेल्थ भी आ, इसमें आपका जांच किया जाएगा जो एनटीपीसी की तरफ से ही देखा जाएगा, ठीक है। एनटीपीसी जब सिलेक्शन हो जाएगा तो आपको एक मेडिकल बोर्ड है जहां आपका हेल्थ के बेसिस पे आपको ज्वाइनिंग से पहले आ, आपको एक मेडिकल एग्जाम देना पड़ता है, ठीक है। जनरल कंडीशन है कि ये सब तो नॉर्मल कंडीशन है, इसमें बताने की ज़रूरत है नहीं, बस आपको जो बेसिक है डिटेल है आपको बता चुके हैं। एक साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए और साथ साथ इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल इंस्ट्रूमेंटेशन से आपका होना चाहिए। अगर एमएससी की है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। कुछ कुछ एक्स्ट्रा डिटेल है अगर आप देखना चाहें देख सकते हैं, जैसे फी आपको बता चुके हैं। अगर आप एज रिलैक्सेशन लेना चाहते हैं गवर्नमेंट रूल के अनुसार तो वो भी आपको मिलेगा, ठीक है। जम्मू कश्मीर से बिलोंग करते हैं तो भी आपको मिल जाएगा, ठीक है। कुछ बेनिफिट है तो ये सब जो एक्स्ट्रा बेनिफिट लेना चाहते हैं वो देख सकते हैं, ठीक है। खास बात है दोस्तों कि जो एनटीपीसी है वो बिना गेट का आपका रिक्रूटमेंट ले रही, तो बहुत खास बात है, आप ज़रूर अप्लाई करें। आप लोग इससे पहले वीडियो देख चुके होंगे, लेकिन हम आपको एक एक स्टेप बताएंगे किस तरह आप अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों ज़्यादा कुछ आपको करना नहीं है, बस तीन सौ रुपये आपको पे करना है जो जनरल ओबीसी कैटेगरी का, वो, वो भी रजिस्ट्रेशन फ़ी है, ठीक है। और ये आप ऑफलाइन और ऑनलाइन मोड दोनों कर सकते हैं, तो मेरा ज़्यादा अच्छा रहेगा कि ऑनलाइन मोड में ही कर दें, कोई दिक्कत नहीं रहेगा, ठीक है। आ, एक और फी अगर आप पे कर देते हैं तो रिफंडेबल नहीं है। इंपॉर्टेंट डेट्स क्या है रजिस्ट्रेशन का, चौबीस फरवरी दो हज़ार इक्कीस से स्टार्ट हो जाएगा, आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। और दस मार्च याद रखिएगा, दस मार्च, दस मार्च दो हज़ार इक्कीस तक अप्लाई कर सकते हैं। चलिए दोस्तों अब आपको जो इम्पोर्टेंट है खास है वो आपको हम डिस्कस करते हैं। अब दोस्तों आपको स्टेप वाइज बताएंगे किस तरह फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों बस आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना, अप्लाई लिंक पर क्लिक करना है। तो जैसे अप्लाई लिंक पर आप क्लिक कीजिएगा तो ये सेक्शन आपके सामने खुल जाएगा, ठीक है। तो वीडियो थोड़ा लंबा हो रहा है लेकिन स्टेप वाइज बताना है तो थोड़ा सा लंबा तो हो गया दोस्तों, ठीक है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, साफ साफ जिससे ये पेज जो आपके सामने खुला हुआ ये खुल जाएगा। बस आपको ये देख रहे हैं Section select a function area. तो इसमें आपको सबसे पहले सेलेक्ट करना है। अगर एडवर्टाइजमेंट भी जाते हैं तो यहाँ से आप एडवर्टाइजमेंट डाउनलोड कर सकते हैं, नहीं तो हम आपको लिंक प्रोवाइड कर ही देंगे, हिंदी या इंग्लिश दोनों में आपको एडवर्टाइजमेंट मिल रहा है। तो जस्ट आपको क्या करना है, सिलेक्ट ए फंक्शनल एरिया पे क्लिक करना है और आप किस फंक्शनल एरिया के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स। दोस्तों हम आपको बताते हैं मैकेनिकल अगर करना चाहते हैं जस्ट मैकेनिकल पे आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। जैसे आप मैकेनिकल पे क्लिक कीजिएगा देन आप सबमिट कर दीजिएगा, ठीक है। जैसे आप सबमिट करते हैं तो इसका जो ऑफिशियल पेज है जिसमें आप अप्लाई कर सकते हैं, जो सारा डिटेल पूछा जाएगा वो आपके सामने खुल जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले आपसे पूछा जाएगा कि आप Eligible है या नहीं है, ठीक है, Assistant Engineer मैकेनिकल के लिए। तो एक और फुल डिटेल यहाँ बताया गया है, क्वालिफिकेशन बी बी टेक होना चाहिए, टोटल तीस पोस्ट है, लास्ट डेट है तीस मार्च दो हज़ार इक्कीस, एक्सपीरियंस एक साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, ठीक है। ऑपरेशन में मेंटेनेंस जो आपको बता चुके हैं, बेसिक पे तीस हज़ार से एक लाख बीस हज़ार तक है और रिलैक्सेशन मिलेगा S T S C O B C जो, जो भी गवर्नमेंट रूल के अनुसार है वो, ठीक है। जस्ट इसे करने के बाद जस्ट आपको अप्लाई पे क्लिक कर देना है, ठीक है। तो हम अप्लाई पे क्लिक करते हैं। जैसे अप्लाई पर क्लिक करेंगे तो आपसे बेसिक बेसिक डिटेल पूछा जाएगा, बस आपको फिल करते जाना है। जैसे पूछ दिया फर्स्ट नेम क्या है, ठीक है, मिडिल नेम, लास्ट नेम, ठीक है, gender, date of birth, category, ठीक है। तो ये सब आपको फिल करते जाना है। जैसे आपसे पूछ दिया कि जो अगर आप P W P W B D से अगर लाभ लेना चाहते हैं तो चालीस परसेंट डिसेबिलिटी होना चाहिए, और एक सर्विसमैन है तो है तो भर दीजिए, नहीं है तो छोड़ दीजिए। डोमिसाइल है कश्मीर का तो यस नो टिक कीजिए, ठीक है। उसके बाद आपसे पूछता है additional information according to your degree certificate के अनुसार, जो विच is earlier हुआ, ठीक है। तो इसमें आपको qualification, form, area of specialization, other college, बस आपको बेसिक बेसिक डिटेल, कॉलेज का नाम हो गया, ठीक है, डेट ऑफ एक्वायरिंग क्वालिफिकेशन, कब पास किए थे, आपका जो ईयर है, कब से कब तक आप अप्लाई किए थे, क्या क्वालिफिकेशन है, ठीक है, कौन सा एरिया से, तो बेसिक बेसिक डिटेल है, बस आपको फिल करते जाना। खास बात दोस्तों ये है कि वर्क एक्सपीरियंस, आप जो एक किन्हीं का एक साल हो सकता है, कोई दो साल, तीन साल, चार साल अदर अदर फील्ड में, तो जिस जिस फील्ड में उस फील्ड में आप अप्लाई करते जाइए, ठीक है। जैसे मान लीजिए अगर आप आ, कहीं से भी किए हैं तो वहाँ जस्ट आपको क्लिक करना है, ठीक है। आ, जैसे मान लीजिए कि आप कोई ऑयल इंडिया कंपनी है, जैसे आई ओ सी एल हो गया, Indian Oil Corporation Limited, तो नेम ऑफ the organisation लिखिए, ठीक, क्या पोजीशन था वो बताइए, एरिया ऑफ किस एरिया में आप एक्सपीरियंस लिए हैं, कब से कब तक थे, मतलब कब ज्वाइन किए थे और कब से कब तक, किस सेक्टर था, गवर्नमेंट या प्राइवेट सेक्टर, और पे स्केल कितना था, ये बेसिक डिटेल आपको सबमिट करना है, ठीक है। अगर अदर अदर ऑर्गेनाइजेशन में काम कर किए हैं अलग अलग ईयर में, तो आप दो तीन चार सब में अप्लाई कर सकते हैं। जैसे देख सकते हैं एक दो तीन काफ़ी ज़्यादा है तो उसे अप्लाई करके देन आपको क्या करना है, चेक एलिजिबिलिटी पे क्लिक करना है दोस्तों, ठीक है। तो अगर आपका एलिजिबिलिटी सही है, एक्सपीरियंस सही है, तो जस्ट आपको जैसे आप चेक एलिजिबिलिटी कीजिएगा, अगर आपको सब कुछ सही है, जैसे सब कुछ सही का क्या मतलब है, अगर आप बी बी टेक होना चाहिए, मैकेनिकल से आप अप्लाई किए तो मैकेनिकल होना चाहिए, एक साल का एक्सपीरियंस जिस फील्ड में मांग रहा है वो भी है, ठीक है, अपर एज लिमिट तीस से कम है, तो आप आ, ये सब सारा फुलफिल हो जाएगा। तो चेक एलिजिबिलिटी जैसे क्लिक कीजिएगा तो आपको बोल देगा कि आप एलिजिबल हैं और अप्लाई कर सकते हैं। तो इस तरह आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों इसके बावजूद भी कहीं भी आपको दिक्कत या परेशानी हो रहा है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करें और दोस्तों जरूर सपोर्ट करें। थोड़ा वीडियो लंबा है, कोई नहीं, एक एक स्टेप समझा रहे हैं, समझिए और फिल को फॉर्म को फिल करिए, ठीक है। धन्यवाद, आपका अपना यूट्यूब चैनल।